चीन और Pakistan Bharat के दुश्मन तो थे ही, कुछ दिनों से अब एक और देश अपना सिर उठाने लगा है। भारत के विभाजन के बाद Pakistan ने क्या-क्या नौटंकी किया है, किसी से छिपा नहीं है। पीओके इसी नौटंकी का हिस्सा रहा है। औकात न होने के बावजूद भी भारत की संप्रभुता और अखंडता का उल्लंघन करता रहा है। भारत के अभिन्न अंग कश्मीर में आतंक फैलाने की भरसक कोशिश करता रहा है। बॉर्डर के डिस्प्यूट को लेकर चीन से भी बराबर झड़पें होती रही हैं। Nepal के नए प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली चीन समर्थक माने जाते हैं, जिसका चीन पूरी तरह से फायदा उठा रहा है। Nepal को बरगलाने में उसने कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है। नतीजा यह निकला है कि अपने मानचित्र पर Nepal ने भारत के कुछ हिस्सों को दिखलाया है और सौ रुपए के नोटों पर भारत के लिपुलेख, लिम्पियाधुरा और काला पानी को भी अपना बताया है। Nepal के ऐसा करने पर भारत का विरोध जताना लाजमी था, पर भारत की इस आपत्ति का Nepal की कान पर जू नहीं रेंगा और उसने इस आपत्तिजनक सौ रुपए की नोट को पूरे Nepal में सर्कुलेट कर दिया। आपको बता दें कि इन नोटों की प्रिंटिंग चीन में हो रही है। Nepal सेंट्रल बैंक और Nepal नेशनल बैंक ने चीन की company bank note printing and minting corporation से करेंसी प्रिंट करने की डील की है। Nepal के सौ रुपए के डिनोमिनेशन की करीब 300 मिलियन प्रतियां छापी जाएंगी। चीन के इन गतिविधियों से साफ है कि उसके इरादे नेक नहीं हैं। वह Nepal को बरगलाकर भारत के खिलाफ खड़ा करने की कोशिश कर रहा है। भला Nepal की क्या मजाल कि वो अपने करेंसी पर भारत के इलाकों को दर्शाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। लिपुलेख, लिम्पियाधुरा और काला पानी भारत के अंग हैं जो कि Nepal बॉर्डर से लगे हुए हैं। अब स्थिति ये हो गई है कि भारत को अपने ही क्षेत्र पर दावा ठोकना पड़ रहा है और दुनिया को बताना पड़ रहा है कि ये एरिया भारत के हैं और भारत सीमा के अंदर आते हैं। चीन के इस नापाक हरकत से दोनों देशों भारत और Nepal के बीच में तनाव की स्थिति पैदा हो गई है। ये विवाद 1816 में उठा था। एंग्लो Nepal युद्ध के बाद सुगौली संधि के तहत ये डिसाइड हुआ था कि महाकाली नदी को भारत और Nepal की सीमा माना जाएगा, लेकिन इसके बावजूद भी दोनों देशों में मतभेद रहा है और आज Nepal ने अपने सौ रुपये के करेंसी पर भारत के क्षेत्रों को दर्शाकर एक नया बखेड़ा खड़ा कर दिया है। ऐसे में अब दोनों देशों के बीच दरार पड़ने की संभावना बढ़ती जा रही है।
आपको बता दें कि ये विवादित क्षेत्र भारत के उत्तराखंड के अंतर्गत आता है। क्या ये कहना गलत होगा कि चीन के शह पर ही Nepal भारत के खिलाफ षड्यंत्र रच रहा है? देखा जाए तो इस तरह से भारत का एक और दुश्मन जन्म ले रहा है। वैसे भी भारत के रिश्ते बांग्लादेश, मालदीव्स और श्रीलंका से कोई खास अच्छे नहीं हैं। देखा जाए तो भारत चारों ओर से दुश्मनों से घिरता जा रहा है। Thank you for joining. Please like, share and subscribe. जय हिंद, जय भारत।